हे गाइस, देखो गवर्नमेंट की तरफ से एक खबर आई है और जिसके वजह से टेक्सटाइल स्टॉक्स में तेज़ी देखने को मिलना स्टार्ट हुआ है। अगर आप देखो ये एक दो साल पहले जब बजट में टेक्सटाइल कंपनियों के लिए जब खबर आया था, तब वहाँ से सारे टेक्सटाइल कंपनियों ने चार पाँच गुना कर दिया था पैसा। और इस बार बजट में नहीं आया, लेकिन फिर भी मैं आपको बोलूँगा कि टेक्सटाइल Market बहुत ही बड़ा है, टेक्सटाइल Market बहुत ही बड़ा। देखो हंड्रेड परसेंट टेक्सटाइल होता है, मतलब हंड्रेड परसेंट लेके चलते हैं किसी भी चीज़ को, इसमें से, इसमें से इंडिया कितने टेक्सटाइल को कवर कर पाता होगा, हंड्रेड परसेंट में से कितना पावर है इंडिया के पास टेक्सटाइल सेक्टर में, तो सिक्स टू सेवन परसेंट का, ठीक है। अब चाइना के पास कितना होगा, लोग बोलेंगे ज़्यादा ज़्यादा दस होगा भाई, थोड़ा आराम से सोच के समझ के जवाब दे। चालीस परसेंट है भाई, चालीस परसेंट। चाइना कोई छोटी मोटी चीज़ नहीं है, छोटी मोटी चीज़ नहीं है। पूरे वर्ल्ड का फोर्टी परसेंट जो है टेक्सटाइल का जो काम है ना, वो चाइना ही करता है अकेला। हम कितना, सिक्स टू सेवन परसेंट, भाई हम इसके आजू बाजू भी नहीं है। बात समझ में आ रही है ना। तो गवर्नमेंट ने क्या किया कि भाई अब हमें चाइना से एक कदम आगे जाना, तो चाइना का जो प्रोडक्ट है पहले तो उसको भारत में आने से थोड़ा बहुत रोकना होगा, उसके बाद जो भारत का Market बहुत छोटा है इसको बड़ा करना होगा, बड़ा करना होगा, तभी तो हम इसके बहुत ऑप्टिमम यूटिलाइजेशन तक पहुंचेंगे और इंडिया में भी टेक्सटाइल का डिमांड बहुत ज़्यादा ऊपर करेंगे। भाई इंडिया में देखोगे तो अमेरिका का ब्रांड आके चलता है, लेकिन इंडिया का ब्रांड कहाँ चलता है, नहीं चलता है। तो इस वजह से सरकार जो है इसको पूरे वर्ल्ड में एक्सपोर्ट करने की कोशिश कर रही है, लेकिन इसके लिए टाइम लगेगा, एनर्जी लगेगा, मनी लगेगा, मनी तो लगेगा ही लगेगा। तो ये जो खबर आती है ये पीयूष गोयल जी की तरफ से आता है, ठीक है, यही सारे एक्शन लेते हैं सारी चीज़ें। तो बताया जा रहा है पीयूष गोयल जी की तरफ से, us textile industry to collaborate, किसके लिए, किसके लिए, partner for R and D and innovation. Research and development बहुत ज़रूरी है। मैंने देखा है स्टॉक Market में कुछ लोग, देखो मैं ये वर्ड इस्तेमाल नहीं करना चाहता क्योंकि बहुत सारे लोगों को बुरा लग जाएगा। अब देखो क्या करें, लोगों को बुरा लग जाएगा इस वजह से लोग नहीं बोलता, जाने दो कोई दिक्कत नहीं है, होने दो, लॉस होने दो, मुझे क्या मतलब है। देखो ऐसे भी देखो सच बोलूँगा तो सच कड़वा होता है, बुरा लग जाएगा, है कि नहीं, नहीं तो इस वजह से फिर लोग बोलेंगे भाई तुम तो ऐसे बोलते हो, तुम गलत हो, ऐसे वैसे, जाने दो, ठीक है। तो देखो इसको चलो प्रॉपर लैंग्वेज में बोल देता हूँ। हमारे इंडिया में ना आर एन डी पे पैसा खर्च किया ही नहीं जाता। बोलते लोग बोलते हैं इस पे कौन पैसा खर्च करेगा, हम तो ऐसे ही कर देंगे। कुछ लोगों का मानना है कि भाई तुम्हारी जितना, तुम्हारा जितना उम्र है ना उतना तो मेरा तजुर्बा है। बात समझ में आ रही है ना, मेरे यूँ ही बाल नहीं पक गए भाई, समझ लो ना। अपने पापा से पूछना, अपने दादा से पूछना मेरे बारे में, मतलब भले उनके बैंक अकाउंट में पचास रुपये या सौ रुपये हो, भले ही एक मक्खी हो, लेकिन बोलेंगे तो ऐसे ना जैसे मानो कि सब कुछ, सब कुछ उन्होंने कर रखा है। भाई मैं आपको बताना चाहता हूँ आजकल के डेट में जिस बच्चे का उम्र केवल दस साल है या पंद्रह साल है, पता ही लोग मंथली कितना कमाते हैं, कितना कमाते हैं, इतना सोच भी नहीं सकते हम लोग। दस लाख रुपए मंथली कमाते हैं भाई, मंथली। दस पंद्रह साल के बच्चे और पता है यहाँ पर कुछ कुछ ऐसे भी लोग हैं जिनका एज मतलब समझो सेवेंटी एट्टी हो चुका है, इनके बैंक अकाउंट में पैसे क्या, पैसे हैं लेकिन बेचारे लोन में हैं, वो लोन में है, वो भी देना है उनको। बात समझ में आ रही है ना, ये लोन में डूबे हुए हैं, ऐसे हैं। और इनकी सैलरी होती है twenty five thousand, thirty thousand, फिर बोलते हैं कि गवर्नमेंट हमारे लिए कुछ नहीं करती है, सरकार ये नहीं करती। अरे भाई हर काम सरकार ही करेगी, कभी तो कुछ खुद से भी कर लिया करो, है कि नहीं है। तो इसलिए मैं आपको बोलूँगा कि आर एन डी का मतलब होता है रिसर्च एंड डेवलपमेंट। जब तक रिसर्च करने को कोई तैयार नहीं है स्टॉक मार्केट में, है कि नहीं है, वो लोग केवल जो है पैसा कमाना चाहते हैं। तो इस वजह से टेक्सटाइल सेक्टर में भी कोई रिसर्च और डेवलपमेंट करता ही नहीं है। इसके ऊपर पैसा, पता है एक कंपनी है जो सत्रह परसेंट are N D पे पैसा खर्च करती है भाई, सौ रुपये कमाती है ना तो सेवनटीन रुपीज़ तो भाई ये केवल आर एन डी में खर्च कर देती है। और मिनिमम अगर देखिए एवरेज लेके चलते हैं तो दस परसेंट तो सारी कंपनी आर एन डी पे खर्च कर ही देते हैं, क्योंकि ये कंपनी है, इनको पता है कि भाई हम ऐसे ही पैसा कमाते हैं, सही है, तो इनको पता होता है। इसलिए मैं आपको बोलूँगा आर एन डी इतनी बड़ी चीज़ है, इतनी बड़ी चीज़ है जिसको छोटे से चीज़ों में नहीं बताया जा सकता। इसके लिए बहुत लंबा टाइम खींचना होगा प्रॉपर वे से बताने के लिए। और इनोवेशन तो मैं आपको बोलूँगा एक छोटा सा भी अगर आपने इनोवेशन कर दिया ना तो बहुत ज़्यादा पैसा कमा सकते हैं, लेकिन इनोवेशन करने में बहुत ताकत लगती है भाई, आराम से नहीं होता है। फिर भी हमारी गवर्नमेंट कोशिश कर रही है उस लाइन पर ले जाने के लिए। तो ये कोशिश कर रहे हैं कि इंडिया के कोने कोने में एक इकोसिस्टम बनाया जाए भाई टेक्सटाइल के लिए, जैसे कि कर्नाटका, गुजरात, महाराष्ट्र, तमिलनाडु, तेलंगाना, यूपी, हर जगह में तो बहुत ज़्यादा अच्छा रहेगा। हमारे इंडिया में ऐसा नहीं है, कैपेसिटी बहुत है और टेक्सटाइल से पता है लोगों को रोज़गार बहुत मिलता है, बहुत ही ज़्यादा लोगों को रोज़गार मिलता है। और इससे क्या होता है कि हम एक्सपोर्ट भी तो करेंगे तो हमें इधर भी तो फ़ायदा होगा ना, तो चारों तरफ से फ़ायदा ही फ़ायदा। लेकिन पहले किसी भी चीज़ को प्रॉफिट करने से पहले आपको थोड़ा बहुत लॉस करके गुजरना पड़ेगा। बताया जा रहा है मेगा, यहाँ देख रहे हो मेगा इंटीग्रेटेड टेक्सटाइल रीजन ये बनाना चाहते हैं बिजनेस आने वाले दिनों में। तो ये बहुत ही अच्छी खबर है टेक्सटाइल के लिए, लेकिन इसके लिए टाइम लगेगा। और जितने भी टेक्सटाइल वाले स्टॉक गिरे हैं, मुझे लगता है कि आने वाले दो सालों में या 2.5 ईयर्स में वो अच्छा परफॉर्म करते हुए नज़र आएंगे। देखिए गिरावट मार्केट का एक पार्ट है, ये होता रहता है, टेंशन नहीं लेना है, लॉन्ग टर्म के लिए इन्वेस्ट करके रखना है ताकि आपको लंबे समय में काफ़ी अच्छा प्रॉफिट हो। शॉर्ट टर्म में अप एंड डाउन होता रहता है, ताकि जो ग्लोबल डिमांड है ना हम उसको मीट कर पाए। देखो डिमांड बहुत है पूरे वर्ल्ड में, प्रॉब्लम यह है कि हम बना नहीं पाते हैं ऐसा। अभी देखो एप्पल का फ़ोन बनाने के लिए अमेरिका इंडिया तक भी चल के आज आ, आ चुका है। यही काम तो ये दस साल पहले भी कर सकता था भाई, पाँच साल पहले भी कर सकता था एप्पल। चाइना में क्यों गया पहले, इंडिया में क्यों नहीं आया? क्या इंडिया से दुश्मनी था? नहीं, नहीं था। फिर चाइना में क्यों गया? क्योंकि चाइना बोल रहा है कि भाई मैं बना कर दूंगा ना, तुम टेंशन क्यों ले रहे हो? इंडिया में कोई बोल ही नहीं रहा बना के देगा, तो फिर कैसे होगा ऐसे? अगर इंडिया बोलेगा कि हाँ भाई मैं भी बना के दूंगा, तो आकर तो देखो, तो जरूर आएंगे वो, और आज देखो आ भी रहे। तो इसलिए क्या होता है ना कि डिमांड है पूरे ग्लोबल लेवल में, डिमांड है, लेकिन उतना स्किल नहीं है। स्किल्ड लेबर को आगे बढ़ाना है। लेबर का मतलब वो लोग नहीं जो मतलब जो है दो तीन सौ रुपये या पाँच सौ रुपये के लिए काम करते हैं। लेबर का मतलब मतलब सभी लोग, सभी लोग का मतलब एम्प्लॉय भी इसमें आते हैं, सुपरवाइजर वगैरह सभी लोग आते हैं, सभी लोग तो स्किल्ड होना है ना।
एक या दो को स्किल्ड होने से नहीं आगे बढ़ेगा। और गवर्नमेंट कोई ना कोई स्कीम वगैरह निकालती रहती है तो टेक्सटाइल के लिए भी लोग निकालेंगे, टेक्सटाइल को आगे बढ़ाने के लिए। और इससे ज़्यादा हम जितना ज़्यादा इन्होंने एक टारगेट भी रखा था एक्सपोर्ट का, देखना पड़ेगा वो। और इनसे होता क्या है, जैसे मैंने बोला एम्प्लॉयमेंट के लिए, तो यहाँ पर बताया जा रहा है around one lakh direct and two lakh, two lakh indirect. चलो कोई बात नहीं, डायरेक्ट इनडायरेक्ट दोनों को मिला लेंगे भाई, ठीक है। तो तीन लाख अगर देखोगे तो एम्प्लॉयमेंट जो है जनरेट होता हुआ नज़र आ जाता है, जो कि स्प्रेडिंग ओवर वन थाउजेंड एकड़ है ऐसा। और ये भी बताया जा रहा है जो इन्वेस्टमेंट है वो कितना है भाई, प्रपोज्ड इन्वेस्टमेंट सेवेंटी थाउजेंड करोड़। बताइए कोई छोटा मोटा है, बहुत बड़ा अमाउंट है, बहुत ही बड़ा अमाउंट है। इससे बहुत ज़्यादा लोगों को रोज़गार मिलेगा, हमारे देश को फ़ायदा होगा, एक डेवलपमेंट का जगह बनेगा। तो इससे मुझे लगता है कि आने वाले आपको तीन चार साल टाइम देना चाहिए टेक्सटाइल वाली कंपनियों को, तो ही बड़ा रिटर्न देखने को मिलेगा। ट्राइडेंट भी अगर आप लोग देखोगे, जब कंपनी लिस्ट हुई थी पचास पैसे में तो वो नहीं चला था, बहुत लंबा कंसोलिडेट करा, उसके बाद देखिए हज़ारों परसेंट का रिटर्न निकाल के देना स्टार्ट किया। तो टाइम देना पड़ेगा मेरे हिसाब से, ऐसा मानना है। और अगर आप स्टॉक मार्केट में नए हो तो अपना डीमेट अकाउंट एंजल में ओपन कर सकते हो, जहां पर आपका डीमेट अकाउंट तो बिल्कुल फ्री में होगा, डिलीवरी चार्जेस भी फ्री होगा, केवल ट्वेंटी रुपीज़ लगेगा, वो भी इंट्राडे में। डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया गया है, मिनटों में जाके अपना डीमेट अकाउंट वगैरह ओपन कर सकते हैं, वो भी बिल्कुल फ्री में।